Hello students, welcome to GEOMETRY DEFENCE ACADEMY। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि 11वें राउंड में किन किन बच्चों का नाम आया है और सारे sainik school की लिस्ट मैं आपके सामने लेके आया हूं। आपको पता है sainik school में राउंड चले हुए हैं। 11वें राउंड का मतलब मैं पहले आपको बता देता हूं। देखो, 4 राउंड तो ओरिजिनल आए थे, फिर क्या हुआ, 4 राउंड तो आपके ओरिजिनल आए, क्लियर, और फिर आपका आया क्या, फिर आपके आए 7 वेटिंग लिस्ट आ चुकी है। तो 7 क्या है, वेटिंग लिस्ट है। तो ये 7 और 4 11, टोटल राउंड कितने बन गए आपके, टोटल राउंड बन गए 11। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना है। और अब सारे स्कूल्स, अब, अ, SainikSchool एडमिशन काउंसिल है वो लिस्ट नहीं दे रही है, अब सारे, सारे sainik school अपनी अपनी वेबसाइट पे लिस्ट डाल रहे हैं। तो पेरेंट्स के लिए ऐसे में मुश्किल हो जाता है कि भाई, अ, उनके बच्चे का नाम है कि नहीं। और ये लिस्ट में जिन बच्चों का आगे के कुछ राउंड में नाम आएगा उन्होंने वो भी लिस्ट डालनी शुरू कर दी है। तो कि जैसे मानिए चलो कोई बच्चा है उसका सिलेक्शन है वो नहीं जाता, तो उसके बाद दूसरे किसका सिलेक्शन होगा, तीसरा किसका होगा। तो ऐसी पूरी लिस्ट मैं आपके सामने लेके आया हूँ, हर एक sainik school ने जिसने भी ये लिस्ट अपलोड करी है। चलिए भाई आपको मैं बता दूं, अगर आपको हॉस्टल के थ्रू तैयारी करनी है इन स्कूल्स की, तो आप क्या कर सकते हैं, ये हमारे, हमारे हॉस्टल को कैंपस को विजिट कर सकते हैं। हम सरकारी sainik school की तैयारी कराते हैं, आपको पता 33 sainik school है सरकारी, बाकी प्राइवेट है, उनमें तो बिना पढ़ाई करे भी सिलेक्शन आपका हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे मेरिट बहुत नीचे है, ऑलरेडी बहुत नीचे है। ये सारे स्कूल्स हैं, आप हॉस्टल के थ्रू जुड़ सकते हैं, आप लाइव क्लास के थ्रू तैयारी कर सकते हैं। लाइव क्लास के लिए क्या करना, हमारे इस नंबर पर डायल करके आप प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ये हमारा डेडिकेटेड नंबर लाइव क्लास के लिए, ये हॉस्टल के लिए। तो कोशिश करना पहले आप इस नंबर पर मिलाना, फिर आप इस पर भी मिला सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ से आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। चलिए, हमारा प्रहार बैच चला हुआ है आरआईएमसी के लिए। आरआईएमसी के फॉर्म आ चुके हैं, अभी आरआईएमसी के फॉर्म आ चुके हैं। भाई जिन बच्चों का मान के चलिए बहुत दूर रह गया वेटिंग लिस्ट से, तो अभी वो घबराए नहीं, वो, वो परेशान नहीं हुए, इस प्रहार बैच में जुड़ जाइए, क्योंकि दिसंबर में फिर से आरआईएमसी का एग्जाम है। ठीक है, तो पता चला sainik school का मौका तो हाथ से निकल ही गया, फिर आरआईएमसी में भी कहीं ऐसा ना हो कि नंबर कम रह जाए, तो आप इसको अवेल करिए, ऑनलाइन बैच में जुड़ जाइए। 5 से लेकर 8 बजे तक क्लास होती है, स्कूल से तसल्ली करके आइए और फिर तैयारी करिए। प्रतिज्ञा बैच, ये, ये राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल का ऑनलाइन बैच है। जिन बच्चों के पास दूसरा चांस है या नए, नए बच्चे हैं जिनको तैयारी कर रहे हैं, भाई इस बार मेरिट में कम अगर नंबर रह गए तो फिर ऑनलाइन बैच में जुड़ जाइए। ये हमारा प्रतिज्ञा बैच है राष्ट्रीय मिलिट्री स्कूल के लिए ऑनलाइन बैच। चलिए तो एक एक करके देखते हैं भाई ये कौन सा है। सतारा, सतारा sainik school कहाँ पे, ये महाराष्ट्र का sainik school है, क्लियर। तो ये, ये इन बच्चों का नाम है, इन बच्चों का नाम है लिस्ट में। और कब जाना है भाई, देखो ये इसमें लिखा हुआ है, इस नंबर पे कॉल करके पहले तो इन्फॉर्मेशन ले लो। और साथ में अगर मैं बात करूं आपका 4 या 5 अगस्त का आपके पास इसमें इनको रिपोर्ट करना है, सिविल हॉस्पिटल सतारा में आपको वहाँ पे रिपोर्ट करना है, ठीक है, क्लियर। चलिए आ, देखते हैं अब अगला, चंद्रपुर, चंद्रपुर भी sainik school कहाँ है, ये भी एक महाराष्ट्र का sainik school है। और ये इसने फिफ्थ मेरिट, देखो सारे साथ साथ नहीं चल रहे हैं, कुछ लेट डाल रहे हैं, 31 जुलाई आप देख रहे हैं यहाँ पे तारीख, ठीक है, कुछ ने अभी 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 पांचवें राउंड में है, तो उसको भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ से देख लो जिन बच्चों का रोल नंबर है, नाम है।
और अगर मैं बात करूँ sainik school नालंदा, तो ये कौन सा नंबर है, ये आपका दिख रहा है वेटिंग लिस्ट सात, यहाँ पे दिख रहा है वेटिंग लिस्ट सात और आगे लिखा है ग्यारहवां राउंड, ठीक है। तो यहाँ से अपने अपने नाम वगैरह रोल नंबर वगैरह चेक चेक कर लो जिसका जहाँ बैठ रहा है, ठीक। तो ये आप देख सकते हैं। और गर्ल कैंडिडेट की अगर मैं बात करूं तो ये इसमें कौन सी कैटेगरी में देखो एसटी की भाई हाँ एकदम खुश मत हो जाना कि सर पैंतालीस हज़ार रैंक तक का बच्चे का सिलेक्शन हो गया, भाई एसटी कैटेगरी है। एसटी कैटेगरी में बच्चियों को कहीं ना कहीं मौका मिलता है, कन्फर्मेशन अवेटेड और ये अनविलिंगनेस वगैरह है। अब बात करते हैं मैनपुरी sainik school. मैनपुरी, मैनपुरी कहाँ है, उत्तर प्रदेश का है। तो ये देखो ग्यारहवें राउंड की लिस्ट चली हुई, तो यहाँ से आप चेक कर लो, ये यहाँ पे लिस्ट देख सकते हैं आप, यहाँ से लिस्ट देख सकते हैं। तो अपना नाम वगैरह यहाँ पे आप चेक कर लो, क्लियर। आ, देखो भाई हाँ, transfer to Udit Rajmohan, transfer to home unreserved category, ठीक है। तो मतलब कई बार क्या है sainik school में आठ आपस में ट्रांसफ़र भी हो जाते हैं, ठीक है, आपस में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है, ये भी आप ध्यान रखना। एडमिटेड इन, ये ये आठवें राउंड में किसी स्कूल में एडमिटेड हो गए, सारे इन्होंने रीजन दे रखे हैं सब, यहाँ पे आप प्रॉपर देख सकते हैं। ये लिस्ट है मैनपुरी की लिस्ट है, लंबी चौड़ी लिस्ट देते हैं सारी की सारी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। पॉज करके वीडियो को अपना नाम रोल नंबर अच्छे से चेक कर लीजिए। चलिए अब बात करते हैं सुजानपुर। सुजानपुर सुजानपुर कहाँ पे? ये हिमाचल प्रदेश का है sainik school, सरकारी sainik school हिमाचल प्रदेश का। देखो अब ये सात लिस्ट, ये टोटल सीट सात का मतलब क्या है, पहले इसको बुलाएंगे, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, फिर इसको, ऐसे कर रहे हैं अभी, ठीक है। तो मान के चलो जिस बच्चे का इसमें नाम है ना, तो ये ध्यान रखना उसके चांसेस सबसे ज़्यादा है। अब अगर इस बच्चे ने मना कर दिया तो फिर इसको बुलाएंगे, ऐसे ऐसे चलेगा। तो ये सारे इन्होंने एक एक लिस्ट मान के चलो इन्होंने निकाली है, एक्सटेंडेड लिस्ट में से एक लिस्ट बना ली इन्होंने। ऐसा नहीं है कि ये सबकी वैकेंसी है, ऐसा कुछ नहीं है। पता चला दो तीन दो पाँच छः सात तीन दस दो बारह सात उन्नीस बीस इक्कीस वैकेंसी है, नहीं। ये क्या है कि भाई ये सीरियल वाइज है, ये रैंक वाइज है, तो आप उसमें रैंक वाइज देखो। और कब रिपोर्ट करना है, चार अगस्त तक आपको रिपोर्ट करना है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, ये लिखा। चलो झांसी sainik school आप देख लीजिए, यहाँ पे देखो क्लियर, ये हो गया। आ, आप देख लो इसको विलिंग, यहाँ से झांसी sainik school ये हो गया, ठीक है। यहाँ पे एक वैकेंसी हो गई, कब इसमें जाना है, यहाँ पे चार अगस्त लिखा है। और अगर मैं बात करूँ ये क्लास सिक्स की है तो नाइन्थ की हो गई। अब आप ये क्लास सिक्स में, क्लास सिक्स में अगर आप देखें तो ये सारी वैकेंसीज हो गई, विलिंग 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 चल रही है, ये आप देख सकते हैं, ठीक है भाई। यहाँ से आप चेक चेक कर लो, यहाँ पे भी चार अगस्त को ही रिपोर्ट करना है। चलें तिलैया झारखंड का जो sainik school है उसको इस, उसकी लिस्ट को आप देख लो। देखिए तिलैया झारखंड में दे रखी है आपको, ये सारी सारी लिस्ट है, अपना रोल नंबर वगैरह चेक कर लो, ठीक है। ये सारी इन्होंने फॉर्मेलिटीज दे रखी है। नाइन्थ के लिए आपका एक बच्चे का सिलेक्शन लद्दाख से और बाकी ये है आपका। अब बात करते हैं गो, गोलपारा, आसाम में जो sainik school है गोलपारा, वो ये है, आप देख लो। ये सेवन्थ के लिए है, इकतीस जुलाई ये लिखा है, तीन अगस्त को रिपोर्ट करना है, इन्होंने कुछ पहले बुला लिया। और ये नाइन्थ के लिए है, यहाँ पे भी तीन अगस्त को है, ये दो बच्चों का सिलेक्शन है और फिर ये तीन बच्चों का इन्होंने बुलाया है, ठीक। चलें भुवनेश्वर Sainik School, भुवनेश्वर Sainik School में अगर देखें तो ये दो ये है भाई आपका, आ, ये हो गया देखो वेटिंग लिस्ट 18, 18 वेटिंग लिस्ट आया है। और अगर मैं बात करूँ होम अनरिजर्व तो 201 नंबर, ठीक है, 201 नंबर उड़ीसा भुवनेश्वर में होम रिजर्व अनरिजर्व से। और अगर मैं बात करूँ होम से अनरिजर्व कौन सी, लेकिन कैटेगरी कौन सा, हाँ होम अन, हाँ ये हो गया 200 नंबर पे बुलाया फिर। और फिर ये जो आपका है अदर स्टेट से आंध्र प्रदेश से 248, ठीक है, क्योंकि होम स्टेट की उड़ीसा में कम है भाई, ऑब्वियस सी बात है कम जा रही है कट ऑफ, तो वहाँ से सिलेक्शन पक्का है। यहाँ अगर मैं बात करूँ टोटल, ठीक है, टोटल वैकेंसीज फील्ड, हाँ भाई 34 में से देखो 33 वैकेंसी अदर स्टेट की फिल हो चुकी है, एक वैकेंसी अभी खाली है, तो वही वैकेंसी भरने का प्रयास हो रहा है अदर स्टेट से। झुंझुनू Sainik School अभी इसमें आठवां ही राउंड आया है, लेकिन इसमें देखो अगर आप देखो तो 26 जुलाई से लेकर 3 अगस्त 4 अगस्त तक रिपोर्ट करना है, तो ये अभी आठवें राउंड में चला हुआ है, ठीक है। लेकिन ये सारी लिस्ट डाली है भाई, ये सारी लिस्ट है, ये सारी लिस्ट इन्होंने डाली है, लिखा भी है rejected, rejected, admitted in Rewa, rejected at S Sainik school Rewa. हाँ ये भी है, अगर कोई sainik school पर किसी दूसरे sainik school में रिजेक्ट हो चुका है तो फिर वो बच्चा कहीं नहीं आएगा, ये भी ध्यान रखना कि पता चला आपने एक जगह से रिजेक्ट हो गए और दूसरी जगह आप ओके कर रहे हैं, तो इसका भी ध्यान रखना भाई, ठीक है। मैंने देखा है कि बहुत सारे पेरेंट्स के साथ एक दिक्कत आई है इस बार। क्या हुआ, जैसे ही लिस्ट आई तो बहुत सारे पेरेंट्स ने प्राइवेट Sainik School को एक्सेप्ट कर लिया, अब वो परेशान है, देखो अब वो परेशान है क्योंकि अब उनको लग रहा है कि मेरिट नीचे जाती, क्या पता हमारा हो जाता। बिल्कुल हो जाता भाई, ये आपको जल्दबाजी नहीं करनी थी, प्राइवेट Sainik School तो आपको मिल ही जाना था, वो तो कहीं नहीं जा रहे हैं। ये गलती हुई है, मेरा मानना है पेरेंट्स को तो इतनी इतनी जानकारी नहीं रहती, लेकिन अकेडमी की तरफ से बहुत सारी गलती हुई है और ये अकेडमी की मैं गलती मानता हूँ, जहाँ से भी उन्होंने तैयारी करी, जिसने भी उनको गाइड किया है, क्लियर। तो ये देखिए, ये है भाई आपका, ये सीरियल वाइज है, रैंक वाइज बुलाए जाएंगे, ये रैंक वाइज फिर उनमें रिमार्क डाला जाएगा, रिजेक्टेड, एक्सेप्ट, विलिंग, विलिंग, ये इस तरह से। अब ये तो रैंक वाइज निकाल दिया, ठीक है, रैंक वाइज जैसे 11 सीट निकाल दी, छत्तीसगढ़, चित्तौड़गढ़, सॉरी चित्तौड़गढ़ जो आपका राजस्थान वाला है चित्तौड़गढ़, ठीक है, तो उसने निकाल दिया। अब देखते हैं इसमें क्या होगा। अगर आप इसको देखें, यहाँ से देखो, यहाँ से देखो, इन्होंने पूरी लिस्ट निकाल दिया, ये 3 और सीरियल वाइज बुलाएंगे जितनी भी वैकेंसी होगी, 4 ये, ठीक है। और कब रिपोर्ट करना है, 3 अगस्त का इन्होंने भी डेडलाइन दी है, 3 अगस्त, ठीक, ये क्लियर हो गया। ये 6 गर्ल्स के लिए हो गया और ये आपका अदर स्टेट्स के लिए, होम स्टेट के लिए। चलिए संबलपुर, संबलपुर भी उड़ीसा का एक Sainik School है, तो आप इसमें लिस्ट देख सकते हैं, ये बड़े क्लियर करते हैं। 241 मार्क्स पे देखो अदर स्टेट 241 महाराष्ट्र से, ठीक। अगर मैं बात करूँ इससे यहाँ से आप कट ऑफ का भी एक आइडिया ले सकते हैं। देखो 240 है उत्तर प्रदेश से, वही मैंने बताया ना, 240, 248, 245, 240 आप मान के चलो कि लट लटक मतलब लटक के कहीं लटक लटक के कहीं ना कहीं बच्चा अगर सेलेक्ट होगा तो वो 240 40 पे सेलेक्ट हो जाएगा। उड़ीसा की अगर बात करें तो 210 पे सेलेक्ट हो रहा है, होम स्टेट का बच्चा है वो तो होगा ही, वो बेसी बात है।
होम स्टेट में दो सौ नौ पे हो गया, एक सौ तिरानवे है, लेकिन ये किसका है, कौन सी कैटेगरी का है भाई? ये है ओबीसी, ओबीसी है और होम स्टेट है, ओबीसी होम स्टेट है, तो यहाँ पे ये बन रहा है, ठीक है। कोडागू जो कर्नाटका में दो sainik school है, तो आप यहाँ से लिस्ट देख सकते हैं, ये लिस्ट है आपके सामने कर्नाटका वाले की, और यहाँ से एक लिस्ट है, तो अपना वीडियो को पॉज करके अपने रोल नंबर को चेक करिए कहाँ है आपका नाम। बीजापुर अगेन कर्नाटका का एक sainik school है, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, ये सारी है। ये देखो, ये ये जो कैंसिल करने का मतलब क्या हो गया, कैंसिल करने का मतलब ये हो गया कि ये नॉट इंटरेस्टेड है जो भी है। अब बचे हैं ये वाले, जो बचे हैं वो वो सीरियल वाइज बुलाए जा रहे हैं बच्चों को, सीरियल वाइज चलें, ठीक है। तो मैंने जिन्होंने लिस्ट अपडेट अपडेट करी है वो मैंने डाल दी। भाई sainik school वाले फ़ोन भी आपको करेंगे, तो अपना फ़ोन नंबर वगैरह ईमेल वगैरह को प्रॉपर चेक करते रहो। लिस्ट मैंने दिखा दी ज़्यादातर की जिन्होंने लिस्ट डाली है। सरकारी sainik school में अगर डंके की चोट पे सिलेक्शन लेना है तो डंके की चोट पे आ जाइए हमारे हॉस्टल में, गारंटी सिलेक्शन करा के भेजेंगे। प्राइवेट sainik school तो हम लोग सेलेक्ट भी नहीं कराते। ये हमारा है भरोसा, ये हमारी टीम की एक्सपर्टीज है, वो टीम वही, ये बात वही कह सकती है जो जिस टीम जो टीम मेहनती है। इन स्कूल्स की अगर आपको लाइव क्लास के थ्रू तैयारी करनी है तो इस नंबर पे कॉल करके आप प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन पे क्लिक कर लो, क्योंकि सारे एग्जाम का समय कितना बचा हुआ है, चार महीने का समय बचा हुआ है, और अब होगी धुआंधार तैयारी, अब नहीं कोई आप ले कर सकते। Thank you students.